ये देखे दोस्तों, बहुत ही सुन्दर डॉल केक, इसका शेप देखे आप कितना अच्छा डॉम शेप आया है और वो भी पिना डॉल केक मोल्ड के इतनी प्यारी सी डिजाइन देखकर कोई कैसे यकिन करेगा कि होम में नुजल से इतनी सुन्दर डिजाइन बनी है लेयर्स तो बिल्कुल पॉफेक्ट है तो बहुत ही इसलिए पिना एक्स्ट्रा का सामान खरीदे बहुत ही अच्छा डॉल केक बना है स्पेंज और सॉफ्टनेस तो हमेशा की तरह बढ़िया ही है तो तेर किस बात की चलिए शुरू करते हैं आज हम कुकर में केक को बेक करेंगे इसमें बस एक स्टाइन रखा है हमने इसके अंदर नमक पानी या रेत कुछ भी डालने के जरूरत नहीं है साथ में ही ये ढकन की रिंग और सिटी दुनों को भी हटा दीना और दस से पारह मिनेट लो मीडियम फ्लेम परिसे प्रिहिट करना कू करना हो तो आप सिंपली किसी अलुमिनियम के पतले में भी केक को बेक कर सकते हो ठीक है नब ये देखिए आज मैंने बेकिंग के लिए ये पाच इंच का अलुमिनियम का केक टीन लिया है अब पाच से छे इंच तक का कोई अलुमिनियम या स्टेल का डिपा भी इस्तमाल कर सकते हो और ये देखिए ये एक पाउल है मेरे पास लगबग टीन के साइज का ही है इसमें भी हम एक केक क को पेक करいंगे इस से डॉल का जो डॉम्शीप होता है वो देने में हिल्प होगे तो ये दोनों दोनों ही फटर हमें यूज करने हैं बस यूज करने से पहले दोनों को भी देल आङ पड़र से अंदर खेकर लिया और बेटर के लिए एक पाउल में डालेंगे आधा कप पिसी हुई चीनी और आधा कप से थोड़ा सा कम दूद दूद और चीनी दोनों को अच्छे से मिला देना और फिर ये 40 ग्राम पिखला हुआ बटर भीस में डालना साथ में ही ये थोड़ा सा वनी लाइसेंस पी डाला है मैंने दोस् अब समय है इसमें कुछ ट्रा इंग्रेडियंस डालने का पहले पॉना कप मैधा डाल देना अभी तीन से चार बड़े चमच मिल्क पाउडर जाएगी 3-4 टीस्पून बेकिंग पाउडर और 1-4 टीस्पून बेकिंग सोड़ा इस तरीके से इन्हें मिलाते हुए सारी चीज को मैनेज कर देना इस बच्चे हुए दूद के हमें जरूरत नहीं है अब यह एपल सेडर विनेगर इसमें से 1-1.5 चमच विनेगर मिश्रन में डाल देना वैसे आप वाइट विनेगर भी यहापर यूज कर सकते हो चेलेगा विनेगर डालने के बाद बैटर कुछ आता न फेटना बस अच्छे से मिला देना इसे और एक मिनिट के अंदर अंदर ही यह बैटर हलका हो जाएगा तो तुरंद इसे बाउल में डाल देना अब देख सकते हो कितनी अच्छे रिबन का अंसिस्टेंसी है बैटर की बहुत अच्छा केक बनेगा इसे 2-4 बार अच्छे से खोल कर मैंने इसे चेक किया तो टुपी क्लीन है मतलब केक बहुत अच्छे से बैक हुआ है थोड़ा सा ठेंडा होने के बाद नाइप से इसे साइड से लूज कर देंगे और फिर इस तरीके से इसे पलट देंगे आप देख सकते हो स्टील के परतन में भी कितना अच्छा क केक बना है तो अब आपको केक बनाने के लिए ऐलुमिनियम टीन खरीदने की जरूरत नहीं है किसी भी स्टील के डिपए में बाउल में भी आप केक बना सकते हो यह कलर देखना केक का एक्टम आवन में जैसे बेक होता है वैसे ही लग रहा है स्पंज भी बहुत अच्छा स बटा देंगे जिससे लेरिंग करना असान हो जाएगा और यह साथ में ही शुगर सिरफ को भी अच्छा से अबसॉप कर बाएगा यह वाला पार्ट भी लगेगा हमें बात में तो इसे ऐसे ही रख देना जनरली मैं एक दिन केक को बेक करती हूं और दूसरे दिन इसका असे में बना सकते हो तो यह दिखिए पा जीच के गी मैंने दो लेयर्ज बनाई पाल वाले एक केग को भी इसी तरीके से दो लेयर्ज बन गई है कि यह को डेख करने के लिए यह मैंने करीबन यह कप से थोड़ी से ज्यादा विपिंग क्रीम को स्टिफ पिक्स आने तक बिट कि और विप क्रीम की पूरी जानकारी वाला वीडियो देखने के लिए अब डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हो अब एक केक बोट पर या किसी घर की प्लेट पर थोड़ी सी क्रीम लगा कर पाच इंज का पेस इस पर रख देना ये देखिए इस तरीके से अरेंज करेंगे हम केक को और ये जो टॉप का पोर्शन हमने निकाल कर रखा था इसमें से भी थोड़ा सा पार्ट इस तरीके से काट कर लेना अब डॉल का शेप बनाने के लिए जो भी कटिंग करना ज़रूरी है जाता तर हम केक पर क्रीम लगाने से पहले ही करेंगे क्रीम लगाने के बाद कटिंग करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है तो उपर से नीचे तक स्लाइंटिंग लाइन में नाइफ को पकड़ कर इसे कट करते जाना और केक को काटने के लिए हमेशा सरेटेड नाइफ का ही यूज करना मतलब यह ऐसे डिजाइन वाला नाइफ है ना इससे केक ही अप्रेट बहुत अच्छे से कट होता है यह नीचे गिरे हुए टुकड़े वेस्ट नहीं होंगे यह तो ऐसे भी खाने में बहुत टेस्टी लगते है तो दोस्तों यह देखिए इस तरीके से मैंने इसे कट कर लिया है जरूरत पड़ी तो कुछ कटिंग बात में करेंगे हम अब पेस को छोड़कर बाकी का उपर का केक उठा कर साइड में रख देंगे थोड़ी सी चीनी को पानी में घोल कर शुकर सिरप भी हमने बनाया है अब पहला काम है शुकर सिरप से केक को अच्छे से मोईस्ट करना और उसके बाद वीप क्रीम के लिया रिस पर लगा देना अब सेट स्पैचुला के हेल्प से इसे प्लेम करेंगे और फिर मेरी पास ये वेरी बेरी क्रश है मैं इसमें से थोड़ा सा केक पर डाल दूँगी अब आपके पसंद का कोई भी फ्रूट क्रश जैसे कि स्ट्रॉपबेरी पाइनपल या ब्लूबेरी कोई भी लगा सकते हो या फिर सिंपली कोई फ्रूट जैम भी इस्तमाल कर सकते हो अब ये दूसरी लेयर इसे भी सेम उसी तरीके से पहले मॉइस्ट करके फिर क्रीम लगाएंगे इस पर और हाँ ध्यान रखना केक को अच्छे से शुकर सिरप लगाना बहुत ज़रूरी है तब ही ये बिल्कुल सॉफ्ट और मॉइस्ट रहेगा तो शुकर सिरप को स्किप करने का सोचना भी मत अब सेम प्रोसेस फॉलो करके ये भी लेयर लगाएंगे और इस वक्त आपको लगे तो आप कटिंग का बच्चा हुआ काम कर सकते हो हाँ पर क्रीम है तो इसे थोड़ा धीरे धीरे करना ये लास्ट लेयर मतलब पाउल के नीचे कापाट है तो इस पर शुकर सिरप लगाने से पहले इसे टूथपिक से थोड़े से होल्स जरूर करना ताकि ये सिरप को अच्छे से एबसॉप कर पाए और इस छोटे से टुकडे को भी मैंने यूज किया है इस पर अभी क्रीम मत लगाना केक पर लगाने के लिए मार्केट में अलग-अलग साइस के डॉल मिलते है इस में से आपके केक के साइस के हिसाब से डॉल को चूज करना डॉल का जो पोर्शन केक के अंदर जाने वाला है इसे मैंने बहुत अच्छे तरह से क्लीन कर लिया है इसे केक के सेंटर में लगाएंगे ज़रूरत पड़ी तो टुटपिक से थोड़ा सा होल कर देना बीच में ताकि डॉल को लगाना इजी हो जाए अब इस पूरे केक पर अच्छे से विप क्रिम लगाएंगे पहले एक क्रंबल कोट करेंगे अच्छे प्रेजेंटेबल केक के लिए कार्डबोर को प्लीन रखना भी ज़रूरी है अब प्लेन कोटिंग के लिए और एक पर क्रिम लगाएंगे पहले जितना हो सके स्पैचुला से प्लेन करना फिर फाइनली एक पर इस तरीके का स्क्रैपर ज़रूर यूज करना एक्चुली मैंने ये डॉल केक पूल में अब डॉल केक के लिए बनाया था पर ये देखिए थोड़ा सा फेल हुआ है ये मतलब जो गनाश था वो और उसके साथ ये गलेज भी पूरा बह गया एक्सपेक्टेड था गनाश और क्लेज से डॉल केक अच्छे से कवर हो जाए पर ऐसा नहीं हुआ इसलिए मैंने इस रेसिपी को थोड़ा सा पोस्ट पॉंड किया है पूल में अब की ट्रिक मेरे लिए तो फर्स टाइम में वर्क नहीं करी पर इस पर और थोड़ी से स्टड़ी करके आपके लिए पूल में अब टॉल केक का वीडियो विट आल टीप्स औं ट्रिक्स में चल्द ही लेकर आऊंगी पर आज मैं आपको इस टॉल केक को बिना नोजल डेकुरेट करने का इसी तरीका बता दूँगी अब घार में कभी तो केक बनाने के लिए नोजल खरीदना हर एक के लिए फीजिबल नहीं रहता तो कोई बात नहीं बिना नोजल भी आप केक को बहुत अच्छे से डेकुरेट कर सकते हो उसके लिए आपको बस इस तरीके का एक डिस्पोजिबल टीकप लगेगा इसका ये जो साइड का बॉल्डर वाला पोर्शन है इसे पहले हटा देना बीच में से काट कर सेम इसी तरीके से नीचे का बेस भी हटाना इसमें से बस आधा पाट चाहिए हमें आगे की प्रसेस बहुत सिंबल है इस तरीके से पकड़ कर घुमाते हुए इसे कोन का शेप दे देना एक्दम टाइट पकड़ कर सेलो टिप से इसे पैक कर देंगे ये उपर का एक्स्ट्रा का पोर्शन हटा देना ये दिखिए पैक तो हो गया है पर दिखने में सुन्दर लगे इसलिए सेलो टिप से मैंने इसे पूरी तरीके से कवर कर लिया है अब ये टिप का जो पोर्शन है इस तरीके से थोड़ा सा कट करना एंड फाइनली इसका हमें ऐसे पतला सा ट्रेंगल कट करना है इसके साइड में चिपक कर दूसरा ट्रेंगल तीसरा ट्रेंगल ऐसे ही करते हुए सिग्जाग की डिजाइन मनाएंगे और ये दिखिए कितना इजी ली ये अपना स्टार नोजल बन गया है अब मुझे डॉल को परपल करना था पर ये कलर नहीं है मेरे पास तो मैं क्रीम में थोड़ा सा बिंग कलर और फिर बिल्कुल थोड़ा सा ब्लू कलर डाल कर मिलाओंगे मैंने ब्लू कलर बहुत कम डाला है अब आपके हिसाब से कलर करना थोड़ा सा डार्क कलर किया है मैंने और फिर हमने होममेंड नोजल के साथ पाइपिंग पैक में इसे भर दिया है और अब ये देखिए होममेंड नोजल से भी कितने सुन्दर रोजेट बने है जैसे जैसे उपर उपर जाओ क्रीम का कलर मैंने लाइट कर दिया है और homemade nozzle से बहुत ही अच्छा केक बना है इसके अलावा और भी कुछ design इस nozzle से आप कर सकते हो basic nozzle की detail जानकारी के लिए description में दी गई वीडियो की link ज़रूर check करना अब आप चाहो तो doll cake के उपर के पार्ट में भी cream से dress बना सकते हो मैंने बस यहाँ पर cream की एक border बना कर इस पर यह purple color के sugar balls लगाए है यह दिखिए यह है वो तो दोस्तों आप भी इस तरीके से doll cake ज़रूर बनाना और आपके अनुबों comments में share ज़रूर करना आपके cake के photograph साप मुझे मेरे gmail ID पर share कर सकते हो मैं इन्हें मेरे instagram या facebook page पर भी share कर दूँगे और हाँ आपके अनुबों comments में ज़रूर share करना वीडियो अच्छा लगा तो like ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ इसे share भी करना अगर आप मेरे चानेल पर नए हो तो नीचे का लाल रंगा subscribe पटन ज़रूर दबाना साथ में बेल एकन को भी क्लिक करना जिससे आपको मेरे नए वीडियो के बारे में सबसे पहले पता चले वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया